अस्सलाम we are making PowerPoint presentations today. वैसे तो PowerPoint एक बहुत वास्ट एक सब्जेक्ट है, पूरा पूरा कोर्स जो है इसके ऊपर दिया जाता है। तो हम uh, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करें, पार्ट वन पार्ट टू में। अभी हम पार्ट वन की बात करें और हम आपको एक बड़ा बेसिक लेवल बताएंगे and concentrating more on the writing side rather than the software itself. एक अजम्पशन है कि थोड़ा बहुत आप इस सॉफ्टवेयर को जानते होंगे। तो हम सबसे पहले ये चूज़ करेंगे कि हमने टेम्पलेट कौन सा इस्तेमाल करना है। जब आप PowerPoint खोलते हैं तो आपके पास एक ऑप्शन आ जाती है कि जी आपने एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन लेनी है या ये जो प्री डिटर्मिन्ड स्टाइल्स हैं ये लेने हैं। Usually I make my own styles, but अभी के लिए आपकी ईज़ के लिए I will just choose from one of the many many styles that are given here. Okay, so I'm finding this fun style, तो हमने इसको क्रिएट कर दिया। तो सबसे पहले अब वो कह रहा है कि जी आप अपना टाइटल दीजिए कि आपका टाइटल क्या है, what is this presentation about. तो हम टाइटल देते हैं and we say in the forest. तो टाइटल हमने दिया इन द फॉरेस्ट, और अगर हम क्लिक टू ऐड करते हैं तो हम बात करते हैं where have all the trees gone. हमने एक इंटरेस्टिंग सा मेन टाइटल दिया इन द फॉरेस्ट, यानी कि हमने बता दिया कि हम बात कर रहे हैं uh, दरख्तों की, जंगलों की, और सब टाइटल में हमने थोड़ा सा और हिंट दे दिया कि ये प्रेजेंटेशन किसके बारे में है, कि दरख्त गए कहाँ हैं, सारे कहाँ चले गए। तो अब हम अगर अगले सेशन पे सेक्शन पे आएँ तो फिर हम यहाँ पर जाते हैं और कहते हैं कि जी न्यू स्लाइड, ये इसने दिया हुआ है। हमारे पास और ऑप्शंस भी हैं, अगर हम लेआउट्स बदलना चाहें तो ये बहुत सारे यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस होते हैं कि हम खाली मेन हेडिंग और बॉडी टेक्स्ट देना चाह रहे हैं, ये सब सेक्शन का हेडर है, दो कॉलम्स चाहिए आपको, या ये बहुत सारे उन्होंने टेम्पलेट्स बनाए हुए हैं अभी के लिए। I will try and use all of them, मगर अभी के लिए हम ये देख रहे हैं कि जो सिंपल वाला हमारा है। तो इन द फॉरेस्ट में अब हम Introduction देना चाह रहे हैं, तो हम यहाँ लिखते हैं Introduction.
अब हमने इसमें जो प्रेजेंटेशन है या जो इंट्रोड्यूस कराना चाह रहे हैं हम टॉपिक, उसमें हम क्या-क्या बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करना चाह रहे हैं कि जी climate change is a live issue. हम बात करेंगे जी क्लाइमेट चेंज के बारे में, और ये लाइव इशू है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है विच इज़ डेड या गॉन और ended, it is very much live. हमारी सबकी ज़िंदगी में इस पे असर होता है। तो तो हमने किया ये कि शुरू में ही हमने कहा कि जी बड़ी बात जो है वो है क्लाइमेट चेंज की, और फॉरेस्ट का रोल जो है वो क्लाइमेट चेंज में अहम है। अब हम इसके बाद आगे बात करते हैं जी, हमने Introduction दे दी, एज़ I said पहले भी कि चूँकि ये प्रेजेंटेशन है, ये एक एड है, हमें पूरी पूरी चीज़ें बताना ज़रूरी नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हम इसका फ़ॉन्ट या इसकी जो स्टाइल है वो चेंज करें तो हम यहाँ पर फ़ॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से हम इसका साइज़ जो है, जैसे कि पहले हमें कि, हमने सीखा था कि जी if the size is thirty then it is ideal, यहाँ पे हम थर्टी टू कर देते हैं। सो आपने देखा होगा रीडेबिलिटी जो है वो बहुत बेहतर हो जाती है इससे। और जो अगला हमारा पॉइंट है वो हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, और वो है लेआउट बदलते हैं यहाँ पे हम थोड़ा सा, और हम कहते हैं कि जी हमारा टू कॉलम लेआउट है। अब बात करें हैं climate change is a live issue, तो जो हमने पहले दिया था वो हमारा सब सेक्शन हो जाता है, वेदर इज़ चेंजिंग। फिर आप कह सकते हैं कि जी नेचुरल डिज़ास्टर्स आर इंक्रीजिंग। अब हम थोड़ी सी स्टेटिस्टिक्स देना चाहते हैं कि जी स्टैट्स क्या है इसके, तो फिर हम यहाँ पर आते हैं और कहते हैं इंसर्ट चार्ट, और हमें चाहिए जी पाई चार्ट, और हम ये चूज़ कर लेते हैं और हम कहते हैं ओके। अब पाई चार्ट के साथ इसने यहाँ पर हमें एक एक्सेल शीट सी खोल दी है और कहा है कि जी आप नंबर्स क्या देना चाह रहे हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि जी ये है टू थाउज़ेंड एंड टेन, ये है टू थाउज़ेंड एंड फोर्टीन, ये है जी टू थाउज़ेंड एंड एटीन। तो हमने चार साल का डेटा दिया और ये डेटा किसके बारे में है, ये है नंबर ऑफ नेचुरल डिज़ास्टर्स।
और यहाँ हम कहते हैं कि जी 2010 में आठ डिज़ास्टर्स थे 2014 में 16 डिज़ास्टर्स थे 2018 में 24 डिज़ास्टर्स थे। हम ये रैंडम नंबर्स मैं बोल रही हूँ, ये obviously you have to have the right data there मगर आपने ये देखा होगा कि हमने कितने आसानी से जो हम यहाँ बात कर रहे हैं उसका एक विजुअल ग्राफिक भी दे दिया है और हमने देखा है कि जी कैसे ये दोनों चीज़ों को जब हम कंबाइन करते हैं तो आ, किस तरह हम प्रेजेंटेशंस को बेहतर या ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। अगले सेक्शन में हम इसी PowerPoint को थोड़ा सा और आगे लेकर जाते हैं।